नमस्कार, आप देख रहे हैं VatsUvaach और मैं हूं Mukesh Vats. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि vrishchik राशि या लग्न वालों के लिए वर्ष 2024 किस तरीके का होगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि vrishchik राशि या लग्न वालों का स्वास्थ्य किस तरीके का होगा, उनकी आमदनी कैसी होगी, वो किन चुनौतियों का सामना कर सकते हैं, परिवार में सुख शांति कैसा रहेगा। ये भी बताऊंगा कि कौन से पीरियड्स अच्छे हैं और किन पीरियड्स में सावधानी रखनी चाहिए। और हमेशा की तरह मैं कुछ बहुत सिंपल रेमेडीज़ भी आप लोगों को बताऊंगा जिसको करते हुए vrishchik राशि या लग्न वाले 2024 वर्ष को और भी अच्छा बना पाएंगे। तो इसलिए ये एक इम्पॉर्टेंट वीडियो है, इसको अंतिम तक अवश्य देखिएगा। मेरे वीडियोस यदि आपको अच्छे लगते हैं, आप मेरे वीडियोस यदि देखते आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे वीडियोस को बनाने में फ्रेंड्स काफ़ी मेहनत और काफ़ी रिसर्च लगता है, और आप यदि लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते हैं तो इससे और कुछ तो नहीं, लेकिन हम जैसे क्रिएटर्स को एक मोटिवेशन अवश्य मिलता है कि हम और अच्छे वीडियोस आगे आप लोगों के लिए बना पाएं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जब कभी भी पूरे वर्ष के Predictions की बात होती है तो हमारे जो चार स्लो मूविंग प्लैनेट्स हैं उनका विश्लेषण बहुत आवश्यक हो जाता है, क्योंकि ये प्लैनेट्स लंबे समय तक एक ही स्थान पर रहते हैं और लंबे समय तक हमें प्रभावित करते हैं। अब जैसे मैं स्क्रीन पर आप लोगों को कुंडली दिखा रहा हूं, आप देखेंगे तो इस पूरे वर्ष शनि महाराज फोर्थ हाउस में रहेंगे, राहु vrishchik वालों के फिफ्थ हाउस में होंगे पूरे वर्ष तक, और केतु पूरे वर्ष आपके एलेवेंथ हाउस में होंगे। यदि देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो पहले चार महीने वो आपके सिक्स्थ हाउस में रहेंगे और फिर सेकंड मई के बाद वर्ष के अंत तक वो आपके सेवेंथ हाउस में आ जाएंगे। ग्रहों के प्रभावों की बात करते हुए हम सबसे पहले देवगुरु बृहस्पति के रिजल्ट्स को डिस्कस करते हैं। फ्रेंड्स, सेकंड मई यानी कि लगभग चार महीने तक देवगुरु बृहस्पति आपके सिक्स्थ हाउस में है, अपने मित्र मंगल के हाउस में है, लेकिन सिक्स्थ हाउस में है और सिक्स्थ हाउस में देवगुरु बृहस्पति को बहुत अच्छा नहीं माना जाता है।
यदि इस समय में मान लीजिए आपका मारक महादशा और अंतर्दशा चल रहा है, तो ये जो पीरियड होगा इस समय में अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा। स्वास्थ्य संबंधित कुछ चुनौतियां आ सकती हैं। जुपिटर लिवर की समस्याएं दे सकते हैं। फैट अक्यूमुलेशन के कारक हैं जुपिटर, आपका मोटापा बढ़ सकता है, एनर्जी की कमी रह सकती है। इन चीजों का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। थकावट, स्टेमिना की कमी, ये सब का अनुभव कर सकते हैं आप लोग। देवगुरु बृहस्पति जब कभी भी फ्रेंड्स बुरे भावों में आते हैं, मैं दूसरे वीडियोस में भी ये बताता आ रहा हूं, बुरे भावों में जब भी देवगुरु बृहस्पति आते हैं तो वो समय हम लोगों के लिए अपनी परेशानियों से सीखने का समय होता है। और बृहस्पति का तो काम ही है सिखाना, उनको कहा ही गुरु जाता है। तो वो जब कभी भी दुस्थानों में बैठते हैं तो उनका मैसेज बहुत स्पष्ट होता है कि अपनी परेशानियों से सीखो। अब जब सिक्स्थ में जुपिटर बैठे हुए हैं तो आपको अपने कंपटीशन से सीखने की आवश्यकता है, अपने स्वास्थ्य पर गौर करने की आवश्यकता है, अपने डेली रूटीन को सही करने की आवश्यकता है, अपने पुराने लोन पर एक दृष्टि डालने की आवश्यकता है। और इन चीजों को जब आप सही करते हैं तो इसके बाद जब जुपिटर आपके सेवेंथ हाउस में आते हैं तो उस समय में आपको इसका फल मिलता है। छठे हाउस में बैठकर गुरु आपके टेंथ हाउस पर दृष्टि कर रहे हैं। इससे क्या होगा, वर्क प्लेस पर आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। जुपिटर भले बुरे जगहों पर बैठ जाएं, लेकिन उनकी दृष्टि में अमृत होता है। तो अब टेंथ हाउस पर जब ये दृष्टि करेंगे तो काम काज आपका अच्छा चलेगा। गुरु चूंकि सिक्स्थ में बैठे हुए हैं, इसीलिए काम में थोड़ा सा मेहनत हो सकता है, ज्यादा करना पड़े, तब जाकर आपका काम पूरा होगा। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पर भी है। खर्चों की अधिकता रह सकती है। अपने खर्चों को कम करने का प्रयास करना चाहिए इस समय में। लंबी यात्राओं पर गुरु की दृष्टि के वजह से आप जा पाएंगे, लेकिन यात्राओं पर निकलने के पहले थोड़ी प्लानिंग आवश्यक है। ट्वेल्थ हाउस पर गुरु की दृष्टि आध्यात्म के तरफ आपका आकर्षण बढ़ाएगा और अपने आप में आप रहने का प्रयास करेंगे। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके सेकंड हाउस पर भी है, धन भाव पर, तो आप यदि मेहनत करेंगे तो आपको लाभ होगा।
सेकंड मई से पहले आपके दसवें भाव पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव है, इसलिए कामकाज ठीक चलेगा। सेकंड मई के बाद जब देवगुरु बृहस्पति आपके सेवेंथ हाउस में आ जाएंगे तो ये एक बहुत अच्छी स्थिति होगी। जो लोग भी विवाह करना चाह रहे थे उन लोगों के लिए आगे आने वाला समय पूरा एक वर्ष जब तक जुपिटर सेवेंथ में है बहुत ही अच्छा समय रहेगा। तो आप में से जो भी विवाह करना चाह रहे हैं, प्रयासरत हैं, उन लोगों के लिए इस समय का पूरा लाभ उठाना चाहिए। जो लोग व्यवसाय में हैं वो व्यवसाय में बहुत अच्छा करेंगे। नए बिजनेस पार्टनर्स आपको मिल सकते हैं, नए आइडियाज पर आप काम करेंगे जिसमें आपको सफलता मिलेगी। कुछ बड़े बिजनेस डील्स और कॉन्ट्रैक्ट्स भी आपको मिल सकते हैं और इन चीज़ों की वजह से क्या होगा, आपकी आमदनी में वृद्धि होगी। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके एलेवेंथ हाउस पर भी है, इसलिए आमदनी में वृद्धि होगा, नए अवसरों की प्राप्ति अवश्य होगी। चाहे तो आप कुछ भी करते हो, जॉब में हो, नौकरी में हो, बिजनेस में हो, प्रोफेशनल हो, नए अपॉर्चुनिटीज आपके सामने आएंगे इस पीरियड में। ये आपके फिफ्थ हाउस के लॉर्ड आपके सेवेंथ में आ रहे हैं, तो फिफ्थ हाउस आइडियाज का होता है। अपने आइडियाज के वजह से आप कोई नया बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। कुछ लोग अपने हॉबी को, अपने पैशन को व्यवसाय में परिवर्तित कर सकते हैं। लगन पर गुरु की दृष्टि के वजह से आपका कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा, आपका चरित्र अच्छा रहेगा, ऊर्जा एवं उमंग से आप भरपूर रहेंगे, धर्म के प्रति आपका रुझान बढ़ेगा, ऑपोजिट सेक्स से आपको लाभ हो सकता है। विद्यार्थियों के लिए यह समय बहुत अच्छा हो जाता है। जिन लोगों पर पहले से कोई केस मुकदमा वगैरह चला आ रहा है उसका इस समय में आप देखिएगा तो समाधान आपको मिल जाएगा। सरकारी पक्ष या उच्च पद पर बैठे हुए लोगों का आपको इस समय में साथ मिलेगा। तो सेकंड मई के बाद सडनली आप देखिएगा तो आपका समय बहुत अच्छा हो जाता है। अब हम लोग सैटर्न की बात करते हैं। सैटर्न पूरे वर्ष आपके फोर्थ हाउस में रहेंगे। फोर्थ हाउस में फ्रेंड्स सैटर्न बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं रहते हैं, क्योंकि काल पुरुष कुंडली का जो नेचुरल फोर्थ हाउस है वो चंद्रमा का हाउस होता है और चंद्रमा के हाउस में शनि सहज कभी नहीं रहते। लेकिन यहां पर स्थिति देखिएगा तो शनि भले फोर्थ हाउस में है, लेकिन राशि क्या है उनकी? मूल त्रिकोण राशि है, मजबूत स्थिति में शनि बैठे हुए हैं। तो भाव भले अच्छा नहीं हो, लेकिन राशि जिसमें वो बैठे हुए हैं वो बहुत शानदार है।
तो फोर्थ हाउस से संबंधित चीजों को शनि पूरा करेंगे। कुछ लोगों को स्वास्थ्य में थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती हैं क्योंकि सिक्स्थ पर शनि की दृष्टि है। कुछ लोगों को कंपटीटर्स भी इस समय में थोड़ा बहुत परेशान कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स शनि महाराज ही इन परेशानियों पर विजय प्राप्त करने की युक्ति भी देंगे आपको। आपके कार्य क्षेत्र में शनि थोड़ा डिसिप्लिन और मेहनत का डिमांड अवश्य करेंगे, लेकिन आप यदि फोकस्ड हैं, अनुशासित होकर यदि आप काम करते हैं तो काम में बढ़ोतरी शनि आपको देंगे। वैसे भी आप देखिएगा तो सेकंड मई तक आपके टेंथ हाउस पर शनि एवं गुरु दोनों का सम्मिलित प्रभाव पड़ रहा है, यानी कि टेंथ भाव पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव है, टेंथ भाव एनर्जाइज्ड हो रहा है, इसलिए अवसरों की प्राप्ति में कोई कमी नहीं होगी और सफलता भी मिलेगा। गवर्नमेंट जॉब वगैरह में कोई है तो उनको भी लाभ हो सकता है। शनि की दृष्टि इस समय में लगन पर भी है और सेकंड मई के बाद लगन पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव शिफ्ट हो जाएगा, तो अपने ऊपर आपका फोकस बढ़ेगा, अपने व्यक्तित्व को सुधारने का, उसको एक अलग स्तर पर ले जाने का आप प्रयास करेंगे, अपने ऊपर खर्च करेंगे, तो इस तरीके से ये अच्छा रहेगा। लेकिन यदि महादशा अंतर्दशा अच्छा नहीं चल रहा है तो शनि की दृष्टि सिक्स्थ पर भी है और फर्स्ट पर भी है। खुद शनि फोर्थ में बैठे हुए हैं। और एक चीज याद रखिए, जिन लोगों की राशि वृश्चिक है उन लोगों के लिए तो ये एक ढैया का भी समय है, तो स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां आ सकती हैं, मन थोड़ा सा उद्विग्न रह सकता है और एक असुरक्षा की भावना आपको हमेशा रह सकती है। आप इस समय में थोड़े से आक्रांत रहेंगे, कोई टेंशन नहीं भी रहेगा तो भी अनकंफर्टेबल फील करेंगे। जब मैं रेमेडीज बताऊंगा वीडियो के अंत में, उनको आप करेंगे तो ठीक रहेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हम लोग बात कर लेते हैं राहु की। राहु पूरे वर्ष आप लोगों के लिए फिफ्थ हाउस में रहेंगे। राहु फिफ्थ हाउस में यानी कि त्रिकोण में, राहु कभी भी त्रिकोण में फिफ्थ या नाइन्थ में अच्छा नहीं माना जाता है। तो इस समय में विद्यार्थियों को ज्यादा फोकस्ड रहना पड़ेगा, क्योंकि पांचवें भाव में बैठकर राहु आपको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं।
आपका ध्यान इधर उधर गलत चीजों पर आपकी रुचि बढ़ सकती है और इसके वजह से आपका पढ़ाई बाधित होगा। आपके यदि बच्चे बड़े हैं तो फिफ्थ के राहु आपके संतान को भी दिग्भ्रमित कर सकते हैं। फिफ्थ हाउस फ्रेंड्स प्रेम संबंध, अफेयर्स का भी होता है, रिलेशनशिप्स का भी होता है। पांचवें में जब राहु बैठते हैं तो ये आपको एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की ओर आकर्षित कर सकते हैं, आपके चरित्र को प्रभावित कर सकते हैं। और अभी जो संबंध बनेंगे राहु के प्रभावों की वजह से, ये संबंध थोड़े से अनकन्वेंशनल किस्म के संबंध हो सकते हैं, जो समा, समाज के मानदंडों के अनुरूप ना हो। तो इसका बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा, बदनामी हो जाएगी। फिफ्थ हाउस फ्रेंड्स रिस्क, सट्टा, गैम्बलिंग, इसका भी होता है। पांचवें में बैठकर राहु आपको अननेसेसरी रिस्क लेने की एक टेंडेंसी दे सकते हैं, इससे आपको बचना चाहिए, नहीं तो लॉसेज हो जाएंगे, आपको दिक्कत हो जाएगी। तेईस अप्रैल के बाद आपके पांचवें भाव में जब अंगारक योग बनेगा तो उस समय में विशेषकर बहुत सावधानी रखनी होगी, क्योंकि उस समय में आपके लग्न लॉर्ड मंगल भी इसमें इन्वॉल्व होंगे। यदि मान लीजिए महादशा अंतर्दशा अच्छा चल रहा है तो फिर ये राहु आपको विदेश भेज सकते हैं या फिर आपके बच्चों को विदेश जाने के योग बना सकते हैं। इस समय में आप लोगों को अपने बच्चों के स्वभाव और उनके चरित्र पर बहुत ध्यान रखना चाहिए। लेकिन मेरी सलाह होगी, बहुत ज़्यादा टोका टोकी, बहुत ज़्यादा मीन मेख उनके कार्यों में मत निकालिएगा। बहुत ज़्यादा इंट्रूसिव तरीके से ये काम आपको नहीं करना चाहिए। बच्चों के साथ इस समय में आर्ग्यूमेंट्स वगैरह बिल्कुल मत कीजिए। अब फ्रेंड्स हम लोग बात कर लेते हैं केतु की। केतु पूरे वर्ष आपके एलेवेंथ हाउस में रहेंगे और केतु के एलेवेंथ में बैठने को अच्छा माना जाता है। तो एलेवेंथ भाव से संबंधित चीजों में केतु आपको लाभ दिला सकते हैं और इसमें से कुछ लाभ तो ऐसे होंगे जो सडनली आएंगे, जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा। कुछ लोगों के लिए इस वर्ष केतु एलेवेंथ में है, इसलिए कोई बहुत पुराना मित्र जिनका वर्षों से आपके साथ कोई कांटेक्ट नहीं था, उनसे मिलने का योग इस समय में बन सकता है।
केतु के परिणामों को समझना है तो केतु किन नक्षत्रों से परिभ्रमण कर रहे हैं इसको भी समझना चाहिए। आप देखिए, फरवरी तक केतु चित्रा में है। चित्रा किनका नक्षत्र है? आप ही के स्वामी मंगल का नक्षत्र है, तो ये बढ़िया है। फरवरी से लेकर लगभग अक्टूबर तक केतु हस्त नक्षत्र में रहेंगे। हस्त किसका नक्षत्र है? चंद्रमा का, वो भी आपके मित्र हैं। और फिर वर्ष के अंतिम के दो महीने केतु उत्तरा फाल्गुनी में रहेंगे, जो कि सूर्य का नक्षत्र है, अगेन आपके फ्रेंड का नक्षत्र है। तो इसका मतलब है कि केतु एक तो अच्छे स्थान में बैठे हुए हैं इलेवेंथ हाउस में, और दूसरे आपके लिए जिन नक्षत्रों से वो गुजरेंगे वो आपके लिए अच्छे नक्षत्र हैं। तो केतु आपको अच्छे रिजल्ट ही दिलाएंगे। अब फ्रेंड्स हम लोग बात कर लेते हैं कि कौन सा समय मंगल के मूवमेंट के अनुसार आपके लिए अच्छा होगा या बुरा होगा। देखिए, 5 फरवरी तक मंगल आपके दूसरे भाव में रहेंगे और देवगुरु बृहस्पति के साथ उनका एक परिवर्तन होगा। ये समय आप लोगों के लिए अच्छा समय है, कामकाज अच्छा चलेगा। सिर्फ इस समय में अपनी वाणी का ध्यान रख लीजिएगा। कटु वाणी का यदि प्रयोग नहीं करेंगे तो बाकी सब चीज इस पीरियड में अच्छा चलेगा। 5 फरवरी से लेकर 15 मार्च तक मंगल आपके तीसरे भाव में रहेंगे और उच्च के रहेंगे। ये समय भी बहुत बढ़िया समय रहेगा। तीसरा भाव वैसे भी मंगल के लिए बहुत अच्छा माना जाता है, तो आप इस समय में जो भी करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। कॉन्फिडेंस आपका बहुत अच्छा रहेगा। प्रभावी लोगों के साथ, इन्फ्लुएंशियल लोगों के साथ आपकी मित्रता होगी और आमदनी में भी वृद्धि होगी। स्वास्थ्य आपका बहुत अच्छा रहेगा और अपने मित्रों से, भाई बहनों से, पड़ोसियों से इस समय में आपको लाभ मिल सकता है। 15 मार्च से 23 अप्रैल तक समय बहुत अच्छा नहीं माना जाएगा। इस समय में मंगल चौथे हाउस में आएंगे कुंभ में, और शनि मंगल का कंजंक्शन होगा। इसी समय में ग्रहण भी लगेंगे। ये समय थोड़ा सा सावधानी वाला हो जाता है। 23 अप्रैल से 1 जून तक मंगल आपके पांचवें भाव से गोचर करेंगे। राहु के साथ उनका कंजंक्शन बनेगा, यानी कि अंगारक योग बनेगा। कोई भी फाइनेंशियल रिस्क इस समय में बिल्कुल मत लीजिएगा। अपने बच्चों के स्वास्थ्य का इस समय में खूब ध्यान रखिएगा। प्रेग्नेंट महिलाओं को विशेष सावधानी इस समय में रखनी चाहिए। अपने गुस्सा पर इस समय में आप लोगों को नियंत्रण रखना पड़ेगा।
अनावश्यक प्रेम संबंधों से दूर रहना पड़ेगा। इसके बाद 1 जून से लेकर 12 जुलाई तक मंगल आपके सिक्स्थ हाउस में रहेंगे। ये बहुत बढ़िया समय होगा। आपके सारे रुके हुए काम बनेंगे। धन, मान, सम्मान, अच्छे वस्त्र, हर तरह के सुख संसाधन, ये सभी चीज इस समय में आपको मिलेंगे। केस, मुकदमा, दुश्मनी, इन चीजों पर आपको विजय प्राप्त होगी। और कुछ लोगों के लिए ये समय विवाह का योग भी बना सकता है। इसके बाद 12 जुलाई से लेकर 25 अगस्त के बीच में मार्स आपके सेवेंथ हाउस में रहेंगे और गुरु के साथ उनकी युति होगी। ये एक एवरेज समय होगा। सातवें के मंगल बहुत अच्छे नहीं माने जाते, वो भी शुक्र के घर में। लेकिन चूंकि देवगुरु बृहस्पति साथ में रहेंगे इसलिए बहुत ज़्यादा परेशानियां नहीं आएंगी। यही वो समय है जब मंगल का स्पीड धीमा होना शुरू हो जाएगा। 26 अगस्त से लेकर 19 अक्टूबर तक मार्स आपके एट्थ हाउस में आ जाएंगे और बहुत लंबे समय तक यहाँ रहेंगे। ये वो समय होगा जब मंगल का स्पीड बिल्कुल कम हो जाएगा। इस समय में निर्णय लेने में आपको दिक्कतें आएंगी, मन अशांत रहेगा, स्वास्थ्य संबंधित चिंताएं भी आपको इस समय में हो सकती है। वाहन वगैरह चलाने में इस समय में बहुत सावधानी रखनी चाहिए और कोई भी ऐसा काम मत कीजिएगा जिससे आपकी बदनामी हो। 19 अक्टूबर से लेकर साल के अंत तक मंगल आपके नाइन्थ हाउस में रहेंगे, karka राशि में नीच के रहेंगे और इसी बीच में सिक्स्थ दिसंबर के बाद मंगल वक्री भी हो जाएंगे। वैसे तो नीच के मंगल या वक्री मंगल आप लोगों के लिए बहुत अच्छा नहीं माने जाएंगे, लेकिन लग्न लॉर्ड नाइन्थ में रहेंगे तो उतनी बुरी स्थिति भी नहीं है। कुछ लोगों को यात्राएं इस समय में दे सकते हैं। ये आपके काम इस समय में थोड़े धीमे चलेंगे, लेकिन रिजल्ट्स मिलेगा। पिता के स्वास्थ्य में दिक्कतें आ सकती हैं। कुछ लोगों के लिए नौकरी में ट्रांसफर वगैरह का भी ये समय हो सकता है। अब फ्रेंड्स, हम लोग इस बात की चर्चा कर लें कि vrishchik राशि या लग्न वालों को 2024 में रेमेडीज क्या करना चाहिए। देखिए, जब तक सिक्स्थ हाउस में बृहस्पति हैं तब तक थोड़ा सा सेवा भावी बने रहिए, ये आवश्यक है। आप लोगों के लिए अभी ढैया चल रहा है, इसीलिए हनुमान जी की उपासना बहुत आवश्यक हो जाती है। वैसे भी आपके लग्न लॉर्ड मंगल और हनुमान जी का एक संबंध बनता है, ढैया भी चल रहा है तो हनुमान जी की उपासना करते रहिए। फिफ्थ हाउस में राहु हैं, इसलिए देवी के मंत्रों की चैंटिंग ये बहुत काम करेगा। फिफ्थ हाउस वैसे भी मंत्र साधना का है, देवी के मंत्रों की चैंटिंग करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावे आप लोग विष्णु सहस्त्रनाम भी यदि सुनते रहेंगे तो ये भी राहु के लिए बहुत अच्छा रेमेडी है। शनि फोर्थ हाउस में है तो अपने घर के बुजुर्गों की सेवा और उनका आशीर्वाद, ये भी एक बहुत अच्छे रेमेडी का काम करेगा। ये था फ्रेंड्स वृश्चिक राशि या लगन वालों के लिए वर्ष 2024 किस तरीके का होगा, उसका एक पूरा डिटेल्ड ब्यौरा। मुझे उम्मीद है आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा, लॉजिकल लगा होगा। यदि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो इसको लाइक अवश्य कीजिएगा और भी मित्रों के साथ शेयर कीजिएगा जिनका वृश्चिक राशि या लग्न है। अपना प्यार, अपना आशीर्वाद इसी तरीके से मुझ पर बनाए रखिएगा। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। फिर से मुलाकात होगी अगले वीडियो में किसी और विषय के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव, भारत माता की जय।